आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं meganeuron OD plus capsule के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नसों की कमजोरी, शारीरिक कमजोरी, इसके अलावा खून की कमी जैसे समस्याओं में, इसके अलावा भी इसे और भी मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं meganeuron OD plus capsule के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, उन सभी पर्टिकुलर कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या नुकसान है, क्या इस्तेमाल करने का तरीका है, क्या डोज है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं meganeuron OD plus capsule, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। दस कैप्सूल की पैकिंग होती है, एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये इसका प्राइस होता है और एल्कम कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। अब बात करते हैं इसमें क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको methylcobalamin, vitamin B six, benfotiamine, alpha lipoic acid, vitamin B nine, biotin जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं, जो कि आपकी मल्टीपल पर्पज़ों में काफ़ी कारगर होते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है मिथाइकोबालामिन, जिसे विटामिन बी ट्वेल्व भी कहा जाता है और इसका इस्तेमाल एनीमिया, शारीरिक कमजोरी, डिप्रेशन, नसों में कमजोरी होने की समस्या होती है, स्टमक सेल्स को इम्प्रूव करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करने में मिथाइकोबालामिन काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ विटामिन बी सिक्स है, जिसे पायरिडॉक्सिन कहा जाता है और यह ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करता है, आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, बॉडी से टॉक्सिसिटी को निकालता है, स्किन को हेल्दी बनाता है। इसके अलावा मांसपेशियों को मजबूत करने में विटामिन बी सिक्स काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है बेनफोटियामाइन, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नसों की कमजोरी होती है, नसों में दर्द होने की समस्या होती है, नर्व डैमेज जो होते हैं उनको यह क्योर करने में मदद करता है। इसके अलावा डायबिटिक न्यूरोपैथिक जो समस्याएं होती हैं उन सभी कंडीशनों में भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि लंबे समय से कोई डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं, शुगर के पेशेंट होते हैं, तो उनमें नसों की कमजोरी हो जाती है, नसों में दर्द होता है, नसों में ताकत नहीं मिलती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा अर्थराइटिस के पर्पज़ में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जोड़ों से जुड़ी कोई समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी दिया जाता है। इसके साथ ही साथ यह अल्जाइमर, जो कि धीरे धीरे भूलने की समस्या होती है, उन सभी कंडीशनों में भी बेनफोटियामाइन काफ़ी कारगर होता है। अगला कॉम्बिनेशन है अल्फा लिपोइक एसिड, जो कि इसका इस्तेमाल बॉडी से टॉक्सिसिटी को निकालने में काफ़ी मददगार होता है। इसके अलावा डायबिटिक नर्व पेन होता है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं, जो कि नसों की कमजोरी होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी अल्फा लिपोइक एसिड काफ़ी कारगर होता है। या किसी प्रकार का कोई भी पुराना जख्म होता है, नहीं भर रहा होता है, तो उन सभी कंडीशनों में जख्म को भरने में, हील करने में काफ़ी कारगर होता है। त्वचा में डिस्कलरेशन होने की समस्या होती है या विटिलिगो की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी अल्फा लिपोइक एसिड काफ़ी कारगर होता है। विटामिन बी नाइन है, जिसे फोलेट भी कहा जाता है या फॉलिक एसिड भी कहा जाता है, जो कि इसका इस्तेमाल खून की कमी को दूर करने के लिए, इसके साथ ही साथ ब्लड में हीमोग्लोबिन को इम्प्रूव करने के लिए, इसके अलावा मसल टिश्यूज़ को रिपेयर करने में काफ़ी कारगर होता है। और फॉलिक एसिड की कमी होने के कारण एनीमिया जैसी समस्याएं होने लगती हैं, तो उनको भी यह ख़त्म करने में काफ़ी कारगर होता है। तो फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व मिल करके काफ़ी अच्छा वर्क करती हैं। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है बायोटिन, जिसे विटामिन बी सेवन भी कहा जाता है और इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बालों से जुड़ी समस्याएं होती हैं, बालों का बहुत ज़्यादा झड़ने की समस्या होती है, टूटना, ड्राइनेस रहना, इस तरीके की समस्या होती है बालों में, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा यह एक तरीके का बहुत ही अच्छा एंटी एजिंग भी माना जाता है, जो कि त्वचा में किसी प्रकार की कोई भी इलास्टिसिटी की कमी आती है, झुर्रियाँ आ जाती हैं, तो उन सभी को दूर करने में भी बायोटिन काफ़ी कारगर होता है। यह सभी कॉम्बिनेशन कंबाइंड करके काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने का काम करती हैं। इनके यह बेनिफिट होते हैं, इन सभी कॉम्बिनेशनों का इनका यह इस्तेमाल होता है, पर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल खून की कमी, नसों में कमजोरी, नसों में दर्द होने की समस्या, शारीरिक कमजोरी जैसी समस्या में इस्तेमाल किया जाता है। बात करें इसका क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन, आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद इसे इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल और इस दवा का डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देखा डॉक्टर के सलाह के बाद करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, भूख ना लगना, इस तरीके की समस्या देखने को मिल सकती है। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था meganeuron od plus capsule के बारे में जानकारी।